नमस्कार दोस्तो भारत के खिलाप औस्टेलिया की सांदार जीत के बाद बदल गया WTC 2023 का पूरा पॉइंच टेबल भारते टीम को पॉइंच टेबल में हुआ बहुत ही बड़ा नुकसान तो क्या है पूरा पॉइंच टेबल बताएंगे दोस्तो आपको इस वीडियो में लेकिन उससे पहले अगर आप लोग बिराट कोहली को एक जबर्दस्त खिलाडी मानते हो ते वीडियो को दिल से लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर किये जेगा दोस्तो भारत और आस्टेलिया के बीच तीसरा टेस्ट मैच इन दौर में खेला गया जहां दूसरी पारी में नेथल लाइन ने सांदार गेंद बाजी करते हुए भारत के आठ विकेट चटका कर भारत को सिर्फ 163 रनों पर रोग दिया और आस्टेलिया को 75 रनों का मामुली सा टार्गेट मिला जिसे आस्टेलिया टीम ने आसाने से हासिल कर लिया और डबलू टीसी के फाइनल में अपनी जगा पकी कर ली तो चलिए अब नज़र डालते हैं डबलू टीसी 2023 के पूरे पॉइंट स्टेबल पर दोस्टो पॉइंट स्टेबल में पांचोए नंबर पर इंगलेंड की टीम है जिसके 124 पॉइंट है और 47 परशेंट जीत परतीसत है और उसके बाद नंबर दो पर भारतिय टीम आ चुकी है जिसके 123 पॉइंट है और 60 परसेंट जीत परतिसत है और वही नमबर वन पर ऐस्टेलिया की टीम आ चुकी है जिसके 148 पॉइंट है और 68 दसवलो 52 परचंट जीत परतिसत है दोस्तो अगर भारत को WTC के फाइनल खेलना है तो ऐस्टेलिया के खिलाब चौता टेस्ट मैच हर हाल में जीतना ही होगा तभी भारतिय टीम WTC का फाइनल खेल पाएगी तो दोस्तो क्रिकेट की ऐसे ही ताजा खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर केजेगा